हेलो गुडबनिंग बच्चों तो आपका रस्केरियर इंस्ट्यूटूट लाइफ साइंस में आपका स्वागत है तो आज हम पढ़ रहे हैं जिसे अपनी जो मौलबाय स्टार्ट है मौलबाय जी वह स्टार्ट हो चुके हैं तो उसको अपन पढ़ेंगे रेक्च्छर नमब तो उप्राइम से प्राइम से त्रिस तो जो नेगा हमेशा नेया बनेगा आपया है मिजा का में फिर फफरा ने लेप रिख दो लेफ्ट यह राइट टू लेफ्ट टू राइट फिक्स नहीं है यह आपको फाइप फाइप यह त्री प्राइम से देखना है फिर मालों यहां पर डियने बी आगया वह इनको खूलने का काम करेगा और फिर डियने जी आके बाइंड हो जाएंगे चार्ज गार देखो यहां खोलता जाएगा इन दोनों profound तो यह यह वाला यह जो इह यह वाला से दिक्कत नहीं पर यहिए बेसे करेगा तो इसको पहले से आगे वह यहां पर्णा फिर फिर उटाके के यहां पर रख देंगे फिर इतना संटिसि क्रेंग कि फिर उठा के यहां पर उठा कि से रहीच जमगतंगर पर और application 4 की यह देखो यह भी साइड दा रही है तो दोनों के डिरेक्शन क्या है सैम इसको बोलते हैं लेडिंग नीचे देखो एक सकते हैं फिर इसके बाद है कि मालों जो सी है इसमें देखो डियन ने तो ऐसे बन रहे हैं और application 4 तो दोनों पोजिट है इसलिए यह सी वाला क्या है लेगिंग दी वाला देखो यह यह कैसे करेंगे इस त्री प्राइम का उल्टा फाइप्राइम और फाइप्राइम का उल्ट बीसे तोनों सेम साइट तो इसको बलते हैं लेडिंग स्टैंड यह बास नाएं यह क्या होगी लेडिंग स्टैंड अब इसके बात करते हैं यह बता रखाए हैं पर ने नीचे निया अब यहां पर देखो यह ने इससे बनना यहां पर देखो डीनेसी बन रहा है और घृपटोसीट से ने इससले से ओरत है ळेखने और इसको यह ये लेडिंग सबीर्चिन कैसे बनें यह बनुत जीग GTA और बनाएगा यहां से यह सोटाकि यह यह क्या हो कैसे की Fragments जो दिन पूल इसको लोड़ नोगा था बीटा क्लैम तो इसलिए बीटा प्राइम को यह देखो यह वाहिंड है और बीटा इस बीटा क्लैम को एनेर्जी को देता है गामा क्लेंब तो देखो गामा क्लेंब की 500 गामा डेल्टा प्राइम डेल काई और शाहिए यह बास में आगी तो यह आपको आगे होगा दीन और सिंदेशिस के अपना आगे बात करेंगे फिर इसके बाद है कि देखो यहां पे जैसे ही है कि एक क्यूशन आगा नेट में कि इन में पहले कोन अंगे या यह यह तो यहाद रखना यह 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 इतना क्या है यह जो डवलें बना रहा झी अपनी यह इस चैनी हमके रही Space नेपjes लेटेस्ट मतला अभी अभी बनाएं तो मतलब इस रहे एप्लिकेशन 4 के पास कौन से है इस रहे एप्लिकेशन 4 के पास कौन से है फैस्ट वाला अभी अभी बना है मतलब सबसे पुराना कौन होगा तीसरा फिर कौन बना हुआ पूराना को होगा तीसरा सबसे पहले बना फिर सेकेंड और फिर यह लाइब इसकी बात जैसे हमालों यह जुरूरी नहीं हुआ दोनों साइड स्टेंड बना के दे यहाँ पे देखो यहां पर बसा वो कुछ नहीं करना कि यहां से ठीप्रैम देर के तो उसका उल्ट लिलो फ कि इस सउल दोनों सेम साथ इसके उपर आला है यहां पर देखो यह तुकलों में बनेगा क्योंकि दिखो यहां पर फाइपर यहां पर फ्रायम यह तो टुकलों पर देखो यह पर यह यह तो कि जो पुराणना लेक्स का 3 प्राइम है तो यहां पर ने वाले का 5 प्राइम और यहां पर 3 प्राइम मतलब DNA ऐसे बनेगा तो DNA ऐसे बनेगा तो नीचे वाला क्या हो गया लेगे यह पास में यही पूछा था नोर्मल इजी क्योशन आते हैं एक बार क्या है मतलब वह फसा देता है कहीं न कई तो यहां पर क्या डबल स्टेंट यहां पर और कुछ ही नहीं गड़ना चाहिए उसने ऐसे बना के देरका था और पूछा था कि मितलब नया DNA कैसे बनेगा तो यहां पर आपने देखा तो सब आपने देख लिया कि यह लेटिंग है यह लेगिंग है लेगिंग है किसी ने भी चेक नहीं किया कि यह क्या है यूनी डिरेक्शन क्या है यूनी डिरेक्शन क्योंकि इस पर ओनली डिन ऐसे बन रहा है यह बास में यहां पर इस CSIR नेट में सबको फसा दिया था यह भी इसमें डिना से डिने बनेगा फिर उसके बाद मालो जो काशा कि फ्रेग्मेंट्स तुकड़े तुकड़े उनको जोड़ने का काम बढ़ते हैं तो मालो पहले को ना है यहां पर डिने पॉलिमरेस है फस्ट वह क्या गरेगा इस एडिनीन को टाएगा किसको यह बास नागी जैसे मालो यहां पर यू और चीद की पीच फोस्पडाइस्ट बनाना है तो अभी देखो यह जो यू सी ए मालो यह किया है प्राइमेस तो मालो डिने पॉलिमरेस्ट है उसके पास कौन से क्रिट है फाइप प्राइम से तरी प्राइम एक्षण नूकलेस तो वर यह और दीनिन को टाएकिव लेके आएगा और आगए बाद में बनाएगा देखना अभी और यह यह तो यह बना देगा लेकर भी बिच नहीं बनेगा यह बस नो आगी तो इस जो भीच नहीं बना उसको क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं अगर फोस्पोडाइस्टर बॉंड नहीं है तो उसको क्या बोलते हैं निक तो लास्ट वाला फोस्पोडाइस्टर बॉंड है यह बस नहीं तो मालों यह जो लास्ट वाला यह बच गया यह कौन लगाएगा नहीं बना सकता क्योंकि DNA polymerase के पास पावर कहां से आती है जो पहले वाला अटाता है उससे जो एनरजी आती है उसी से नया फोस्पोड़ेस्ट बनाता है और लाइगेस होता है वो क्या करता है पहले से जो तोन उप्लूटेड है उनके बीच क्या बना सकता है यह बास ना गई फिर इसके बाद है कि यूप्रोड ओर आर्की बेक्टेरिया ना उनमें लाईगेस यहीन dazu बहुत पार पुछा हॉए यह यूप्लार और खाला ही हुछ चाहि Ottoman प्रोक्रोटेंट भी इंप्रलस फिर इसके बाद है प्राइमेSch प्राइमेज क्या है कि इसके पास NRG ट्रोटेश ISL-9 रजिए अपी डीने को एडेने की कि लगाए आरने के भी नुख्रोटीध फिर क्या होते हैं यहां पर सभी एको छो क्या होगा लगातार और आधा हाफ है वो डिसकंटिनियस मतलब टुकड़ें टुकड़े उसको बलते हैं लेगिंग श्रेंट इसी को क्या बहूते हैं इस छोगटमेटल टाला हम होती दैल को सब्सक्राहि घ्ड मिलेगी और अगया की दिशार चॉटत है पोने बनाया था टुकडों में जो DNA synthesis हो रहा है उसी क्या बोलते हैं वो काजा की fragments और यह किस पर बनते हैं lagging strand पे फिर इसकी बाद है कि यह को लाई है जैसे मालों को प्रोकुरेट है यह 40 मिनिट लेता है अपनी रेप्लिकेशन को कम्प्लीट होने में इसके लावब जो प्रोसेशिवटी फेक्टर है कौनों से बीटा क्लेंप और कामा क्लेंप जो DNA polymerase को लोड़ करते हैं और energy प्रवाइड करते हैं वो लेगींग स्टेंड वाले DNA polymerase तीसरा के साथ बायंड ही रहत है ऐसा क्यों कि वह बार-बार वहां से हटना पढता है मैंने बोलता है यहां से उटके यहां पर आएगा फिर यहां से उटके यहां पर आएगा यहलेगीं पर रहा था लनीडिंग पर और यह स्लता रहेगा फिर इसके बात बात करते हैं कि जो डीने पर फस्त है वह उसा उकाजा की फ्रेग्मेंट के कौन से थ्री प्राइम एंड पर बाइंड ओके गैप को क्या करेगा फिल यह बस में क्योंकि तुकड़े टुकड़े उनके बीच में बॉंड भी तो बनाना है कौन सा बॉंड फोस् क्योंखिँ अब यह तो दो की बीच मालों कोई खाली फोस्रोषा respeon नहीं तो इसलिए करेगा व् demons यह था के लिए यह यह लिटकैने से आना क्या होता है लापकि अंत में लायगेज को चुछक्छ क्रीनिक क्या करें यह नहीं है ऊसी क्या होते है लाइज न्या डेया प्रिक्रेटर उनके क्यों सा बना सकता है उप्रेटराफि parameteri से यहां दोनों बॉन मिलके क्या बनाता है फोस्पोड़ के इंदर लाहेख रॉखेश मास्तो यहां धर को क्या होगा यह क्या बना देगा फोस्पोड़ाइस्टर बॉंड यह यहां पे देखो लाइगे इडी प्लस प्रोगुराइज के अंदर लाइगें फोस्फफटाइस्टर जाएक तो है तो यहां पर ऐन पर बन जायेगा मालों यह फिरह को यहां तो आप यहां पहलती आपक्व से तेंसि'm नाकिनल मतलब असे फरक पड़ेगा संगही देओ यहां पर स्टीbl उस्से फरक पड़ेगा तो 听 जो artylaogate haya है और एकटिव रहता है उनली 15 से 35 celsius तक और एकचील तक तेंप्रिचर रेजिस्टेंट्र और जो की मतलब क्या है आप आप सिक्स्टी डीग्री सेल्सियस तक अराम से काम कर सकता है 15-60 दिग्री सेल्सियस तो बताओ् मिलेगी यह नहीं मिलेगी किसी में ऐसे ना तो यह ऑप्षण देखो यहां भी कि रेडियोएक्ट डिय ने मिले temperature resistant चाड़ीश डिगरी पहले यह देखो कि temperature resistant लाइगे चाड़ीश पर काम करेगा क्या काम करेगा करेगा तो इन पी ओ रोज का क्या बनेगा बॉंड जैसे पी ओ रोज का बॉंड बनेगा तो एच यहां से रिलीज हो जाएगा तो बताओ क्या रेडियोक्ट्विटी आएगी यहां पर क्या लिगर क्या है कि आएगी रेडियोक्ट्विट ड्या फ्रोम कि मतलब अगयो लाइक यह इस क्काम करा तो बॉंड बनेगा और एच रिलीज होजाएगा तो इस रिडियोक्ट्विट्विट यह नहीं आनी चाहिए लेकिन यह क्या बोल रहा है आएगी यह बा लोगा मतलब रेडियो नहीं आए गी यहां पर क्या बोले है यह लेबल तो यह भी क्या हो गया घलत फिर यह 25 टैमप्रेचर रेजिस्टेंट तो 25 पर काम करेगा काम करेगा तो फोस्परास्ट्र बनेगा स्मिनली होगा पिलaden ड llam आ가지 यह कर देगा यह योग यह तो गलत होई गया ठीक है और छोग यह करेगा थे-उट होगा तो रेडियोक्टी धी यह क्या बोले आएगी तो यह वाला भी क्या होगया गलत फिर देखो टेमपरेटर सेंस्टिव्ट मैं पर चालीस थे तो यहोड़ी नहीं करेंगा अब नहीं करेगा अब काम नहीं करा तो जो एच्छ के वह बनेगा एच्छ से डियेनमेहीं रएगा तो मतलब रेरी अइगी तो यह टीवाण क्या हो गया सोही है रेडियो लेवल फ्रोम-ально तेंपरेटिव्या शन्सीव खांप तो यहां पर देखो temperature sensitive 25 तो temperature sensitive पर बताओ काम करेंगा क्या नहीं करेंगा योग्टी रोगए कहां तो है तो यह बास नागि तो यह वी statement क्या होगाна गलत यहांपर क्या बोलाया नहीं आएगी लेकिन आई यह तो यहां पे सीधा पॉइंट यही है कि अगर लाइगे इस एक्टी हुआ तो वो निक को सील करेगा वोस्पोडाइस्टर बॉंड बनाएगा मतलब तो रेडियोक्टिटी नहीं आगी क्योंकि एच्छ रिलीज होताएगा फिर क्या लाइगे मालो काम नहीं कर उसको बोलते हैं लीडिंग और मालों यह क्या है रेप्लिकेशन फॉर्क और यह नया बन रहे हैं उन दोनों के अपोजिट हो तो लैगिंग यह बास नहीं अब यहां आपको बताना है तो यहां पर देख की बिता सकते हो तो यह इदर जार रहे यह फिर वह फाइप्राइम कैसे होगा तो अगरा आपको आज का लेक्ट्र अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट और सुब्सक्राइब आरे स्केरियर इंस्ट्यूट लाइब साइंस थैंक्यू बच्छों